हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब लोग मस्त होंगे, बढ़िया होंगे। दोस्तों, क्या आप सभी लोग जानते हो जो सब्जियों का राजा यानी कि आलू आपकी किचन में ज़रूर होगा और हर सब्जी में आलू डलता है, मतलब ज़्यादातर सब्जियों में आलू ही डलता है। तो आप क्या करते हो, जब आलू की सब्जी बनाते हो आलू को कट करके सब्जी में डालते हो, लेकिन जो उसका छिलका होता है उसे आप फेंक देते हो। आपको नहीं पता कि आप छिलके से किस तरीके से ब्लैक डाई अपने घर पर तैयार कर सकते हो, एकदम नेचुरल, जिसमें कोई भी मिलावट नहीं, कोई भी केमिकल नहीं और उसका आपके बालों पर कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होगा। ये नेचुरल डाई है। जब आप इसे मेरे बताए अनुसार अपने बालों पे करोगे तो आप देखोगे आपके बालों में धीरे धीरे रंग आने लगेगा, आपके बाल काले होने लगेंगे और मतलब टाइम से पहले आपके बाल सफ़ेद नहीं होंगे। ये बहुत ही अच्छा तरीका है अपने सफ़ेद बालों को काला करने का और टाइम से पहले आए हुए सफ़ेद बालों को कंट्रोल करने का। तो आपको क्या करना है, वीडियो को पूरा देखना है। इसमें मैं आपको बताने वाली हूँ कि आलू के छिलके से आप घर पर किस तरीके से ब्लैक डाई तैयार कर सकते हो। फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो देखिए दोस्तों, आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको लेने हैं कम जितने मतलब आपके घर में सब्जी बनती है, मान लीजिए आपने आलू गोभी की सब्जी बनाई तो उसमें आपने 3 से 4 आलू डाले तो वो आप आलू ले लीजिए। आलूओं को आपको धोना है क्योंकि आलू में बहुत ज़्यादा मिट्टी होती है, धोना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आलू धोने के बाद आप इनका छिलका इस तरीके से निकाल लीजिए। ये डाई मैंने अपनी मॉम को बताई थी, उन्होंने लगाई और उनको 2 महीने में इसका इतना अच्छा रिजल्ट मिला कि वो बहुत ज़्यादा मतलब उनको यकीन नहीं हुआ कि आलू के छिलके इतनी अच्छी डाई का काम कर सकते हैं, बहुत ही अच्छा। और तब मैंने मम्मी को बताया तो मम्मी ने इसको लगाया, अप्लाई किया। उसके बाद फिर मैं, मैं भी मतलब अपने बालों में इसे लगाने लगी तो मुझे भी सच में इसका रिजल्ट बहुत ज़्यादा अच्छा मिला और आपको भी मिलेगा। आप कंटिन्यू लगाते रहिए जिस तरीके से मैं बताऊँ। तो देखिए मैंने यहाँ पे कम से कम 4 से 5 आलू लिए हैं। इनको धोया, धोने के बाद इनका जो छिलका है सारा छिलका मैंने हटा लिया। हटाने के बाद अब हम क्या करेंगे, जो छिलके हैं इनसे हम बनाएंगे ब्लैक डाई और जो आलू है उसे आप सब्जी में यूज़ कर लीजिए। ठीक है, छिलका यहाँ पे निकल चुका है। अब आपको क्या करना है, आपको लेना है एक ऐसा बर्तन आपको लेना है और अगर आपके घर में आयरन कढ़ाई है तो आप वो लीजिए, वो और भी ज़्यादा अच्छी रहेगी। लेकिन फ़िलहाल मेरे घर में तो थी लेकिन उसमें कुछ रखा हुआ था तो इसलिए मैं नहीं ले पाई। तो मैंने यहाँ पे एक कढ़ाई ली है, इसके अंदर आपको डालना है 1 गिलास पानी। 1 गिलास पानी के अंदर जो आपने 3 से 4 आलू या 4 से 5 आलू लिए थे उसके जो छिलके हैं उन सबको इस पानी के अंदर डाल दीजिए। डालने के बाद इसे आप गैस ऑन करके और गर्म करने के लिए रख दीजिए और चम्मच से आप इसे एक बार, अ, हिलाते ज़रूर रहें, जिससे जो आपके आलू के छिलके हैं और इनका इफ़ेक्ट पानी के अंदर ठीक से आ पाए। ठीक है, ऐसा नहीं कि आप एक बार डाल के और इसी तरीके से इसे छोड़ दीजिए, आपको हिलाते हुए रहना चम्मच से। तो पानी में यहाँ पे आ चुका है उबाल। पानी में उबाल आने पर आपको क्या करना है, गैस को जितना हो सके आप धीमा कर दीजिए। धीमी आंच पे आप इसे पकने दीजिए कम से कम 15 से 20 मिनट के लिए।
ये जो मैं आपको पानी बता रही हूँ, इसे आप स्टोर करके भी या तो किसी भी आयरन कढ़ाई में आप रख सकते हो, इसे ये ख़राब नहीं होगा, ठीक है। आप हफ्ते में इस पानी को कम से कम 3 दिन अपने बालों पे लगाएं। अगर आपके बाल छोटे हैं और आप रोज़ाना अपने बालों को धोती हो तो आप रोज़ाना भी इस पानी को बना ले, एक बार मतलब बना लीजिए एक हफ्ते के लिए, और बाल धोने से 2 घंटे पहले आप इसे अपने बालों में लगा लीजिए और 2 घंटे तक लगा रहने दें, उसके बाद अपना हेयर वॉश कर लें। लेकिन अगर आप इसे पूरी रात के लिए बालों पे लगा कर रखना चाहते हो, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती है। देखिए ये पानी है, ठीक है, जब आप इसे बालों पे लगाओगे तो आपके बाल गीले होंगे और अभी मौसम ज़्यादा चेंज नहीं हुआ है, लेकिन हल्का हल्का होने लगा है, तो आपको हो सकता है ठंड की प्रॉब्लम हो जाए अगर आप इसे पूरी रात लगा कर रखोगे, लेकिन गर्मियों में आपको ठंड की प्रॉब्लम नहीं होगी। ये डाई ऐसी है कि आप इसे किसी भी सीज़न में लगा सकते हो, ठीक है, लेकिन आप अपने अकॉर्डिंग लगाएं कि आपको सर्दी तो नहीं हो जाएगी उस हिसाब से, नहीं तो दिन में अगर आप इसे लगाना चाहते हो तो आपको क्या करना है, इसे लगाना है नहाने से 2 घंटे पहले। 1 से 2 चम्मच भर के मैंने इसमें डाला है आंवला पाउडर। अगर आपके घर में आंवला पाउडर नहीं है, आम सूखा आंवला आपके पास में है, तो आप एक आंवला ले लीजिए सूखा, उसे थोड़ा सा कूट लीजिए और इसी के अंदर आप डाल दीजिए। जो आंवला होता है ये भी एक नेचुरल डाई का काम करता है और ये हमारे बालों को मजबूत बनाता है, मोटा बनाता है, साथ में सफ़ेद बालों को काला करने में ये हमारी बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। गैस को मैंने एकदम धीमा करके रखा हुआ है, आपको भी इसी तरीके से धीमी आंच पे से पकाना है। ये पकाने के लिए आपको कम से कम 15 से 20 या फिर 20 से 25 मिनट आराम से लग जाएंगे। अगर आप आयरन की कमी से जूझ रहे हैं तो बाकी सब्जियों के साथ जो आलू के छिलके हैं, खाना जितना ज़्यादा फ़ायदेमंद रहेगा ना, अगर आपकी बॉडी के अंदर मतलब आ, कहते हैं ना कि आयरन की कमी हो गई है, तो देखिए आप आलू का छिलका निकाल के सब्जी ना बनाया करें, आलूओं को अच्छे से धो लीजिए और छिलके के साथ ही आलू की सब्जी बनाया करें, तो आप, आपकी मतलब बॉडी के अंदर आयरन की कमी नहीं होगी। यहाँ पर मैंने इस पानी को अच्छे से उबाला, ठंडा किया और छान लिया। छानने के बाद अब मैं क्या करूँगी, इसे डालूँगी एक स्प्रे बोतल के अंदर। अगर आपके पास में कोई भी ऐसी स्प्रे बोतल है तो आप उसके अंदर डाल लीजिए। डालने के बाद इसे अच्छे से हिला लीजिए। अब जो आपकी ब्लैक डाई है ये तैयार हो चुकी है। अगर आप इसमें थोड़ा सा हीना पाउडर डालना चाहते हो, कॉफ़ी पाउडर डालना डालना चाहते हो, तो आप वो भी इसमें डाल सकते हो, जैसे 2 से 3 चम्मच अपने बालों की लेंथ के अकॉर्डिंग कि आपके बाल कितने घने हैं, कितने लंबे हैं। लेकिन मैंने ना तो हीना पाउडर डाला है ना ही कॉफ़ी पाउडर डाला है, ठीक है। अब देखिए मैं आपको जहाँ से दिखा रही हूँ ना, इस साइड से क्या है, मेरे थोड़े थोड़े वाइट बाल होने लगे हैं, यहाँ से साइडों से होने लगे हैं, इस साइड से भी थोड़े थोड़े बाल होने लगे हैं, लेकिन कैमरे में शायद आपको नहीं दिखाई दे रहे हों। और यहाँ से आपको दिख भी जाएंगे हल्के हल्के से बाल मेरे। तो देखिए यहाँ पे मतलब थोड़े थोड़े से बाल मेरे आने लगे हैं वाइट कलर के। तो अब आपको क्या करना है, सबसे पहले जो हमारे सफ़ेद बाल आते हैं ना, इसी जगह से आते हैं, फ्रंट से ही आते हैं, तो आपको इनको कवर करना है, ठीक है। लेकिन ये डाई लगाने से पहले आपको शैम्पू करना होगा, आपके बालों में ऑयल नहीं होना चाहिए।
कोई भी ऑयल नहीं होना चाहिए, शैम्पू होना, बालों में शैम्पू करके रखना है, बालों को ड्राई करना है। उसके बाद आपको इस तरीके से स्प्रे बोतल से अपने बालों पे इसे लगाना है। लेकिन यहाँ पे क्या हुआ, जो मेरी स्प्रे बोतल थी थोड़ी सी ख़राब हो गई, तो ये काम नहीं किया इसने। तो मैंने इसको ओपन किया। ओपन करने के बाद मैंने लिया कॉटन, और कॉटन को थोड़ा थोड़ा, मैं पता नहीं क्या लड़खड़ा रही है मेरी आज जबान, तो कॉटन में थोड़ा थोड़ा सा आपको इसे लेना है इस तरीके से, और सबसे पहले अपनी रूट पे लगाना है, अपनी जड़ों में लगाइए। इससे ना तो जड़ों में लगाने से कोई भी प्रॉब्लम होगी, ना ही आपके लेंथ में जितने भी बाल हैं उनमें लगाने से प्रॉब्लम होगी। लेकिन आप कॉटन से नहीं लगाना चाहते तो इस तरीके से भी बोतल को थोड़ा थोड़ा अपने जड़ों में डालिए और हल्के हल्के हाथों से आप massage दीजिए, ठीक है। ऐसे भी आप कर सकते हो। और करने के बाद फिर आपको हल्के हल्के हाथों से massage देनी है, कम से कम जब तक massage देनी है ये जो आपने डाई तैयार की है ये अंदर तक आपकी जड़ों तक नहीं चली जाती, ठीक है। ये तो मैंने आपको बताया है कि आप डाई किस तरीके से कर सकते हो। इसके साथ में आपको रोज़ाना एक आंवला खाना है। आप आंवला, हरा आंवला जो आता है, फल आता है, आप वो भी ले लीजिए, ठीक है। उसे धो के एक आंवला अपनी डाइट में शामिल कीजिए। आप इसे चटनी बनाकर भी खा सकते हो, आप इसका अचार खा सकते हो, आप इसका मुरब्बा खा सकते हो, आप इसकी कैंडी खा सकते हो। जिस भी तरीके से आपको आंवला खाना पसंद है उस तरीके से आंवले को खाइए। और आंवले, आंवले की जो मैंने ये वाली आंवला और साथ में आलू का छिलके से जो मैंने ये डाई बताई है आपको, हफ्ते में 3 दिन आपको ये लगानी है। आप 2 महीने के अंदर, 2 महीने मतलब कंटिन्यू इसे करते रहिए, 2 से 3 महीने में ही आपको इसके जो रिजल्ट्स हैं काफ़ी ज़्यादा अच्छे मिलेंगे। आपको बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा जब आप इसे मेरे बताए अनुसार अपने बालों पे लगाओगे और आप देखोगे कि आपके जो सफ़ेद बाल हैं धीरे-धीरे काले होने लगे हैं और जो टाइम से पहले आपके सफ़ेद बाल आ रहे थे वो भी कंट्रोल हो चुके हैं, ठीक है। अब ये लगाने के बाद मैंने इसे छोड़ा कम से कम 2 घंटे के लिए। 2 घंटे के बाद आपको अपने बालों में शैम्पू नहीं करना है, मेरी बात ध्यान से सुनिए, शैम्पू नहीं करना है और ना ही आपको अपने बालों को गर्म पानी से धोना है। आपको लेना है ठंडा पानी, चाहे आप धूप में बैठ के बालों को धो लीजिए, लेकिन आपको ठंडा पानी ही लेना है। गर्म पानी लोगे तो ये अपना काम नहीं करेगा। करने के बाद फिर आपको करनी है, और शैम्पू नहीं करना है, सिर्फ ठंडे पानी से बालों को धोना है। और उसके बाद आप हैवी ऑयलिंग कर लीजिए और दूसरे दिन आप अपने बालों में अच्छे से शैम्पू कर लीजिए। ये है बाल धोने का तरीका। फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिए, इसे ज़रूर लगाना, आपको बहुत ही अच्छे इसके रिजल्ट्स मिलेंगे।